आज के क्लास में हम लोग सीखने जा रहे हैं vowel के डिफरेंट पैटर्न को, यानी कि vowel का पैटर्न क्या होता है, कितने प्रकार का होता है और वो उच्चारण में कैसे हेल्प करता है या कैसे प्रभाव डालता है, वो हम लोग सीखने जा रहे हैं। दोस्तों vowel का जो मूल पैटर्न है वो दो टाइप का होता है, एक होता है Short vowel, एक होता है long vowel. ठीक है, अब short और लॉन्ग का मतलब ये नहीं कि short मतलब बहुत छोटा हो जाएगा और लॉन्ग का मतलब बहुत बड़ा हो जाएगा, है ना। उच्चारण बस अलग अलग होता है, नाम है इसका Short vowel और long vowel. ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि Short vowel और long vowel होता क्या है और इसका उच्चारण कैसे होता है। सबसे पहले हम लोग long vowel को सीखेंगे। ठीक है, जैसे long A, long E, long I, long O, long U, यानी कि vowel क्या होता है, पांच प्रकार का होता है, A E I O U। उसका short हो गया पांच, लॉन्ग हो गया पांच, तो टोटल कितने हो गए, दस हो गए। ठीक है, तो सबसे पहले लॉन्ग को देखिए। Long vowel में क्या होता है, जैसे कि ए है तो ए का जो उच्चारण है वो ए ही होगा हिंदी में। जैसे हिंदी में हिंदी में इसको ए बोलते हैं, अंग्रेजी में इसको ए बोलते हैं, है ना। तो ए ए, ई तो ई, है ना। ये देखिए आई है तो इसको आई ही बोलेंगे ऐसे करके, मतलब जो अक्षर है, है ना, हिंदी में उसको पूरा का पूरा वही बोलेंगे। जैसे आई तो आई, ओ तो पूरा का पूरा ओ, है ना, इसको long vowel बोलते हैं। यू है तो पूरा का पूरा हिंदी में जैसे यू लिखते हैं वैसे यू लिख देंगे। ये हो गया लॉन्ग, ये हो गया लॉन्ग। Long vowel सबसे आसान है। Short vowel को थोड़ा सा आपको माइंड में सेट करना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। ठीक है, जैसे Short vowel है तो ए है तो इसका उच्चारण ऐसे होगा ए, ई है तो ई का उच्चारण देखिए ऐसे होगा, ठीक है, ए। आई है तो आई को हम लोग लिखते हैं ऐसे करके, छोटी ई। ओ है तो इसको लिखते हैं हम लोग अर्धचंद्र बिंदु के साथ ओ, ठीक है, अर्धचंद्र बिंदु के साथ लिखते हैं। यू है तो यू का उच्चारण हो जाएगा अ, है ना। ये देखिए ध्यान से देखिएगा। ठीक।